हेलो टू आल पीजन लवर्स मैं पीन्टी सुभाशी सेंसे मैं सुभाशी शुरकाता से तो एक ट्यूटोरेल वीडियो बना रहा हूँ के ओरिजिनल मलवाई कभूतर या कहले पंजाबी मलवाई कभूतर आप कैसे पहचाने ठीक है क्योंकि हमारे वेस्ट बेंगॉल पे जर्चा कभूतर नाम का एक ब्रीड होता था लगबग 30-40 सल पुराना एक ब्रीड था जर्चा कभूतर या हम बेंगॉली पे कहते थे जर्चा पायरा बहुत सरे लोग उस जर्चा कभूतर के साथ मलवाई कभूतरों को मिक्स कर लेते मतलब कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये शायद जर्चा कभूतर है लेकिन ये जर्चा कभूतर नहीं होते दोस्तों ये डारेट पंजाब के नसल होते हैं और इनका कुछ quality और खासियत होता है जो जर्चा कभूतर से अलग बनाता है, तो दोस्तों इससे पहले मैंने एक क्यूटोरियल वीडियो बना था, कि आप कैसे पैचान होगे, लेकिन उस दिन बहुत बाईश हो रहा था, और आज बहुत धूप है, तो उस वीडियो का लिंक भी डेस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, उस वीडियो पे आपको पता चले है कि मलवाई कभूतरों का नाम कैसे मलवाई होगा था, बहुत सार इंफोर्मेशन स्चेयर किये थे इस भाई ने, तो फिर्सीज भाई का एक वीडियो बना रहा हूँ, कैसकते है, पार्ट टू है ये, मतलब ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ, कि अच्छे उड़ान वाले मलवाई कैसे पैचाने, आप किसी बड़े उस्तात या कभूतर भास के घर से अगर कभूतर लाएंगे, तो कोई दिक्कत नहीं होगा, लेकिन कोई हाड बजार या ऑनलाइन देखके, अगर कभूतर खरीदना चाहे, तो क्या क्वालिटी देखना चाहिए, कभूतरों में क्या क्वालिटी होना चाहिए, उसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, मतलब ट्यूटोरियल वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है, तो रिक्वेस्ट है वीडियो को ध्यान से देखिए, वीडियो अच्छा लगी तो प्लीज एक लाइक कीजेगा, और जाद से जादा जरूर शेयर कीजेगा, क्योंकि हमारे यहाँ वेज्ट बेंगल पे शायद ऐसा वीडियो किसीने नहीं बनाया, क्योंकि मलवाई कभुतरों के नाम पे हमारे यहाँ बहुत स्कैम हो रहा है, लोगों को यही जर्चा कभुतर मलवाई कभुतर बोलके बेचा जा रहा है, ताके आप इस स्कैम से बच सको, इसलिए यह वीडियो बना रहा हूं, ठीक है, आप बनाया जा रहा है, क्यों दिखाया जाएगा कभुतर, उसी से ही आप को सेल के लिए मिलेंगे, ठीक है? लगभख 75-05 कभुतर है? 75 है, ना? ौच-वणीतberg बहुतर है? 75-25 कभुतर है, अहीने, एकिस आपको लिखाया जाए कैसे कॉंटर पहचाने आईनिक वें सेल में बिए जाए आप की स्टेसल कर दिखाएंगे चाह रेंगे आपको पेचेंगे ज़रूर ज़रूर एफ THERE बिलकुल नहीं करते हैं लेकिन इससे अप मत किजिए कर सकते लेकिन सेल का वीडियो अलग से बना जाएगा उसमें प्राइस भी बता जाएगा ये वीडियो सेल के लिए नहीं बना जा रहा है बलके आपके ट्यूटोरियल के लिए बना जा रहा है ताकि आप किसी और से भी कभूतर खड़ी दो तो ये क्वालिटी देखना चाहिए जो भी भाई आपको उतना ज्यादा नहीं खटना पड़ेगा अच्छा था के नहीं पड़ेगा तो ये ना हो और स्कैम भी हो रहा है बहुत मलवाई के नाम पे जड़्चा कभूतर लोगों को बेचा जा रहा है ये ना हो लोग ना ठगे ये वीडियो बनाया जा रहा है तो आज दोस्त जो सेल है वो भी वीडियो बनाएंगे तो आपको कुछ पॉइंट्स भाई दिखा देंगे थोड़ा वीडियो को देख लिजे ध्यान से दोस्तो धूब चला गया क्या करे थोड़ा बादल आ गया फिर भी मैं दिखाता हूं सबसे पहले यही चीज है कि जर्चा का उतर सी बृट के बिलकुल अलागे है जी जी मलवायो का हेट से पता चल जाता है उसको पीली यंक कहते न इख लीजै दोस्तो थेक है एक है देखे लिजे देखिए आइस देखिए इससे आपको पता चलेगा और दोस्तों पहले नर दिखाए और एक इसी का यह फिम्यल इसी में कुर्टाइ मे दिखा रहे है ज़फे इस फ्हूरत खुरत दानाई कर दोस्तों डाकर फैसे मेंग कि समय जब तंद हुर्चरण पटोलिये नहीं lub कर पर दोस्तों यह कारन है कि इनका मतलब क्या बोलेगें ज्यादा पावर इनको इंवेस्ट नहीं करने के लिए उड़ने के लिए ज्लिए ए की तक उड़ पाते हैं का सरीर壹ा भी बहुत हल्गा कहते हैं इसे प्टले प्टले पर हो ऑगे मतलब बोड़ी में कौई वजण वेट कि नहीं रहेगा और इनके प्टलने के पता चलेगा दिखे क्यों है सब तो सुपर कॉलीटी का काभूतर है यह फीमेल्हा दोस्तों देख़े हैं मतलब पंजाब में ऊड़ी हुई है कभूतर को बादी होई न को देखे अब फितना होगा तीन उंगल हो एससे बींगों चोटा होगा छोटा देख़े कि और नर का भी को है तो को सब्सक्राइक इन फिमेल को इतना चोटा है वोग एकक्ट होगा पॉइंटेड होगा से इसा फिरूमेंत पेलोह पो चुब रहा है मतलब जैसे की हड़ी भी इनका पतला अंदर से अच्छा यहां पर हाथ देंगे तो हड़ी एक दम चुबना चाहिए जैसा सुई जैसा इसका मतलब यह हडी भी हलका है कबुतर का अंदर का स्ट्रक्चर पुरा हलका है अच्छा हडी मोटा होने से कबुतर तो क्योंग होता है थोड़ा भारी भी अशाले वह उड़ान नहीं देपाते देंगे लेकिन वह अशरा नहीं वह परफॉर्फिमिनस नहीं मिले अच्छा थोड़ा सा छोड़के दिखाते देखे अलका बोडी और हडडी वाला जो टीप सुनों ने दिया ये भी ध्यान रखेगा कभूतरों का हडडी वाइसा होना चाहिए तब ही ओरिजिनल या प्योर माना जाएगा नहीं तो प्योरीटी पे नहीं रहते या फिर होते हैं लेकिन परफॉर्मेंस आपको नहीं मिलेंगे व बल्ब जैसा बाहर की तरफ निकला हुआ है जी है पट्टी बी ब्लू पट्टी और एक ग्रीन भूकल लेंस है जी मतलब हरेयाको का पीलिया इस बोल सकती इसको हाँ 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 ग्रीन शेड वाला और इसका विंग स्पैन देखिए दोस्तों कितना बड़ा विंग और वो भी जेट पर है जेट पर है एक दम ठीक है यह कुछ पॉइंट्स होते हैं जिससे आपको पता चलेगा के उड़ान भी है और और ओरिजिनल प्यूरिटी में भी है अगर यहां के भी बच्चे लेंगे किसी से तो उस काबुतरों में भी यह क्वालिटी देखना चाह प्युक्तिशहथ्यद होता है मतलब प्योर में है बढ़िया और यह देखेए छोड के दिखा रहा हूं यह है यह अ माधिन फीम्ल जआ हैट चेप देखिए मलवाय का हैट सेफ आइसा होता है और गोल मतलब सामने देखली जैस पुरा गोल होगा ठीक है बऋने पूरLI हेट यह जोड़ा दिखा रहा हूँ, आगे और दिखा रहा हूँ, एक सफेदा इसका भी होता है, बहुत सरे लोगों को लगता है कि वो गेरेवास का उतर है, जीने वह भी मलवाई है, वह भी आगे दिखाते हैं. अच्छा दोस्तों यह दिखा रहा हूं पहले तो दिखाया पीली आइस में ज्यादा वही फेमास होता है मलवाई पे लेकिन यह भी एक होता है देखने भी एक ग्रेबास लाएगा लेकिन यह मलवाई है इसको क्या खा जाता है हजार वालों में से हजार वालों में से हजार व बैयों के पेरों में इतने पतले पतले उंगलिया होती है पूरा सरीर पतला हे तरो thый साहा पश्कायको बीस है जाब का निट्थ नइ releasesimizi हुआ किव थी था स्व नूह कीज़ुए हे यह हच नों नुखिला हिंडी पर बिंगोली पर भुले तो भीडियो संवेड मतला अट में हाग मतला इनन तो हनु खीला हडडी होगा चुबेगा हाथ में चुबेगा यह प्यूरिटी का साइन है और देखिए उस नर्का यह फिमेल दिखा रहा हूं यह भी हजार वालों में से है हजार वाले हैं इसका भी आइस देख लिजे क्योंकि यह तो देखके लएगा गिरेबाज का उतर है लेकिन य और जो माथा या सर या हेट गोल टाइप का होता है बेसिकली इनका देख लीजिए तो देख लीजी यह जोड़ा है यह फिमेल है छाती में रंग है यह पंजाब में कभूतरी जो है उड़ चुकी है स्टैंडिंग देखिए खाडान देखिए और दोस्तों पैर में रिंग स्टैंडिंग देखिए पीछे वाला है नर जो पहले दिखा है जैसे भाई ने कहा के चुबेगी जो हड़ी जोड़ा है वह हाथ में चुबेगी यह चुबेगा और दोस्तों यह है इसका फीमेल खाडान देखिए स्टैंडिंग देखिए बाजू देखिए यह सफेद आने वाला है चैनल को सब्सक्राइब करके रखे अल इंडिया और ओल वेस्ट बेंगल डेलिवरी है इनका तो आप जहां से भी देखिए उम्मीद करूंगा कभूतर मिल जाएगा तो अगर यह वीडियो अच्छा लगए तो प्लीज एक लाइक किजेगा जाह से जाह से जा सब्सक्राइब करके रखे वीडियो मिस मत कीजिए बहुत ही कम प्राइज में सेल किया जाएगा और अगर यहां से भी ना ले यह वीडियो उम्मीद करूंगा आप लोगों को ट्यूट्योरियल मतलब एक ओरिजिनल मलवाई काभूतर करने पर या चूज करने पर मदद करे तो इस वीडियो को यही पर खतम करता हूं आगे ऐसे और वीडियो उसके साथ वापिस आँगा तो तब तक के लिए ठेक केर गुड़ बाई